बच्चों, ये क्या है? ये एक बॉल है। यदि इस बॉल को मैं स्थिर अवस्था में रखूं तो न्यूटन की गति के पहले नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में रहती है तो वो स्थिर ही रहेगी, जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। तो यहाँ पर भी यदि मैं इस बॉल को स्थिर रखूं और इसे छोड़ दूं, ड्रॉप करूं, तो क्या होगा? देखते हैं क्या यह बॉल अपनी स्थिति में हवा में लटके रहेगी। ये क्या, ये बॉल तो नीचे आ गई। अब बताइए ये बॉल नीचे क्यों आई? क्योंकि न्यूटन की गति का पहला नियम तो ये कहता है कि इसे स्थिर रहना चाहिए था, क्योंकि इस पर हमने कोई भी बल नहीं लगाया था, हमने इस बॉल को फेंका नहीं था, बस अपनी स्थिति से इसे ड्रॉप किया था, मतलब वहीं पर इसे छोड़ दिया था। ये बॉल फिर नीचे क्यों आई? क्योंकि इस पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण बल है और इस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही इस बॉल के वेग में परिवर्तन हुआ, या फिर यूँ कहें कि इस गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही इस बॉल में त्वरण उत्पन्न हुआ। इसका वेग जीरो था, बाद में इसका वेग बढ़ गया और इस त्वरण को ही हम गुरुत्वीय त्वरण के नाम से जानते हैं। और यह बात सभी ग्रहों के लिए सत्य है। जैसे कि पृथ्वी में आकर्षण बल है, वैसे बाकी ग्रहों में भी आकर्षण है और उसके कारण सभी ग्रहों में अपना अपना गुरुत्वीय त्वरण है। और यूँ कहें कि हर एक पिंड का अपना अपना गुरुत्वीय त्वरण होता है। अब इसे तो मैंने ड्रॉप किया था तब ये नीचे आया, लेकिन जब मैं इसे ऊपर की ओर फेंकती हूँ तो क्या होता है? चलिए इसे ऊपर उछाल कर देखते हैं। ये तभी वापस मेरे हाथ में आ गई, कुछ दूर तो ऊपर गई लेकिन फिर वापस नीचे आ गई। अब मैं इसे और ज्यादा उछाल कर देखती हूँ, मतलब और ज्यादा बल लगाती हूँ कि ये ऊपर ही चला जाए, क्योंकि न्यूटन की गति का नियम तो यही कहता है जो जिस दिशा में गति कर रही है वो उसी दिशा में गति करते रहेगी जब तक कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। तो अभी मैं जब इसे ऊपर फेंकी तब भी ये नीचे आ गई। हमने इसे नीचे खींचने के लिए कोई बल नहीं लगाया था, लेकिन यहाँ पर वही गुरुत्वाकर्षण बल कार्य कर रहा था जिसके कारण ये बॉल ऊपर जाने के बाद भी नीचे आ गई। मतलब इस बॉल को यदि मुझे हमेशा के लिए ऊपर फेंकना हो तो इतना बल देना होगा कि ये इस पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाए, क्योंकि बच्चों हम जानते हैं कि इस गुरुत्वीय बल का मान या गुरुत्वाकर्षण बल का मान कुछ एरिया तक ही होता है और पिंड के चारों ओर वह एरिया जहाँ तक उसके द्वारा आकर्षण बल को अनुभव किया जा सके उसे उस पिंड का गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र कहते हैं या गुरुत्वीय क्षेत्र के नाम से जानते हैं, जिसे इंग्लिश में हम ग्रेविटेशनल फील्ड कहते हैं।
तो अब हमें इस बॉल को इतना बल देना होगा कि ये इसके गुरुत्वीय बल को पार कर जाए और हमेशा के लिए इसकी सतह से एक्सकेप कर जाए, पलायन कर जाए। उस बॉल को पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर करने के लिए हमें इतना बल लगाना पड़ेगा कि वो उसकी सतह पर कभी भी वापस ना आए। और यदि हम बल लगा रहे हैं तो न्यूटन के गति के दूसरे नियम से बल समानुपाती होता है संवेग परिवर्तन की दर के। यानी जब हम बाह्य बल लगाते हैं तो संवेग में परिवर्तन होता है, या यूँ कहे कि वस्तु को वेग प्राप्त होता है या उसके वेग में परिवर्तन होता है। तो बल लगा रहे हैं, इसका मतलब वस्तु को वेग दे रहे हैं। तो हमें इतना वेग देना है वस्तु को कि वो पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाए। और यह न्यूनतम वेग जिसको देने पर कोई भी पिंड किसी भी ग्रह के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाता है, वह उस ग्रह के लिए पलायन वेग कहलाता है, जिसे इंग्लिश में हम एस्केप वेलोसिटी कहते हैं। और एस्केप वेलोसिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं V E. E stands for escape. तो हम लोग वी लिखते हैं और उसके नीचे छोटा सा ई लिखते हैं। अब देखते हैं हम ये एस्केप वेलोसिटी का मान कितना होता है। इसके लिए हम व्यंजक ज्ञात करेंगे। मान लीजिए ये कोई पिंड है जिसके लिए हमें पलायन वेग ज्ञात करना है। इस पिंड का द्रव्यमान m है और इसकी त्रिज्या r है। अब इसकी सतह पर कोई एक वस्तु है, एक पिंड है। इसे हमको इतना वेग देना है कि ये इसके गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाए। इस पिंड के लिए गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होगी minus G M M upon R. यहाँ पर ये गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक हमने ऑलरेडी पिछले चैप्टर में ज्ञात किया है, तो हम डायरेक्टली इस फॉर्मूले को लिख रहे हैं। अब इस पिंड का एक गुरुत्वीय क्षेत्र होगा इसके चारों ओर, जहाँ तक इस पिंड का गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा। अब इस पिंड को, जिसका द्रव्यमान स्मॉल एम है, इसे इसके गुरुत्वीय क्षेत्र से पार करना है, मतलब इसके गुरुत्वीय बल का प्रभाव जहाँ खत्म हो जाए उससे इसे दूर भेजना है। तो यूँ कह सकते हैं कि अब हमें इस वस्तु को इस पिंड से फेंकने के लिए या भेजने के लिए हमें इस पिंड के गुरुत्वीय बल के विरुद्ध कार्य करना होगा। और गुरुत्वीय बल के विरुद्ध कार्य करेंगे तो इसकी स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन हो जाएगा।
मान लीजिए इस पिंड को हम अनंत तक फेंक रहे हैं। हम ये मान के चल रहे हैं कि इसका गुरुत्वीय क्षेत्र बहुत दूर तक है, पर अनंत में तो इसका गुरुत्वीय क्षेत्र नहीं होगा, इसलिए हम इस स्मॉल एम द्रव्यमान के पिंड को अनंत तक ले जा रहे हैं, ये मानकर हम चल रहे हैं। तो इसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन होगा और यह परिवर्तन इस गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि होगी, क्योंकि हम जानते हैं कि गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा सतह पर मिनिमम होती है, क्योंकि यह मान ऋणात्मक होता है और अनंत पर गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का मान अधिकतम होता है और इसे हम शून्य लेते हैं। तो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि डेल्टा यू हम लिखेंगे फाइनल पोजीशन में स्थितिज ऊर्जा माइनस इनिशियल पोजीशन में स्थितिज ऊर्जा। तो फाइनली पिंड कहाँ है? अनंत पर। तो अनंत पर पिंड की स्थितिज ऊर्जा माइनस शुरू में पिंड कहाँ था? इसकी सतह पर। तो हम लिखेंगे सतह पर पिंड की स्थितिज ऊर्जा। तो डेल्टा यू बराबर हो जाएगा zero minus G M M upon R. अब ये माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाएंगे, तो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि डेल्टा यू बराबर होगी G M M upon R. अब इतनी स्थितिज ऊर्जा होनी चाहिए किसी पिंड के पास, तभी वो किसी दूसरे पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाएगा। अब बच्चों ये स्थितिज ऊर्जा हम कहाँ से लाएंगे? हम जानते हैं law of conservation of energy से ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है। तो यहाँ पर हमको इतनी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा लानी है, तुम उत्पन्न नहीं करेंगे, ये किसी दूसरे रूप से ही परिवर्तित करके लाएंगे। और यहाँ पे वह ऊर्जा होगी काइनेटिक एनर्जी, यानी कि गतिज ऊर्जा। इसका मतलब हमें पिंड को इतना वेग देना है, या यूं कहें उसकी गतिज ऊर्जा इतनी होनी चाहिए कि वो इस गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के बराबर होनी चाहिए। मान लीजिए इस वस्तु का पलायन वेग VE है, तो इसकी गतिज ऊर्जा होगी हाफ एम वी ई स्क्वायर, और यह गतिज ऊर्जा इस, अ, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि के बराबर होनी चाहिए। तभी उस कंडीशन में ही यह m द्रव्यमान का पिंड इस बड़े पिंड के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाएगा। तो हम इस प्रकार लिख सकते हैं हाफ एम वी ई स्क्वायर बराबर G M M upon R. यहाँ से एम और एम कैंसिल हो जाएंगे, तो वी ई स्क्वायर बराबर होगा two G M upon R.
और VE बराबर होगा root under two G M upon R. ये समीकरण है एस्केप वेलोसिटी का। और हम यहाँ से देख सकते हैं किसी भी पिंड के लिए उसके एस्केप वेलोसिटी का मान उस पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर कर रहा है। यहाँ पर हमने एक पिंड लिया था, इसी के क्षेत्र में दूसरे वाले पिंड को इससे पलायन करना था। तो ये डिपेंड कर रहा है कि आपने जो पिंड लिया जिसकी सतह पर आपने दूसरी वस्तु ली है, तो इसका द्रव्यमान कितना है, इसकी त्रिज्या कितनी है। और हमने देखा था बच्चों, यदि किसी पिंड का द्रव्यमान अधिक होता है तो उसके गुरुत्वीय त्वरण का मान भी अधिक होता है। तो यहाँ पर ये एक फॉर्मूला है जिसको हम यूज करते हैं पलायन वेग निकालने के लिए। साथ ही हम इस फॉर्मूले को चेंज करेंगे स्मॉल जी के टर्म्स में, या यूँ कहें कि ये जो फॉर्मूला है इसमें कैपिटल जी है, यानी कि यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। अब हम इस फॉर्मूले को गुरुत्वीय त्वरण यानी स्मॉल जी के रूप में चेंज करते हैं, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जब आते हैं तो दोनों ही फॉर्मूले यूज कर सकते हैं, इसलिए अब इसको हम चेंज करेंगे। हम जानते हैं जी बराबर होता है G M upon R square, तो यहाँ से जी आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा जी एम। तो इस समीकरण में जी एम के स्थान पर हम जी आर स्क्वायर लिखेंगे, तो वी ई बराबर हो जाएगा root under G R square upon R. यहाँ से एक एक आर कैंसिल हो जाएगा, तो वी ई बराबर हो जाएगा root under two R G. तो इस प्रकार हम देखें कि हमने एस्केप वेलोसिटी के फॉर्मूले को गुरुत्वीय त्वरण के रूप में भी चेंज किया है और ये दोनों ही फॉर्मूले अलग-अलग कंडीशंस में इस्तेमाल होते हैं। अब इन सूत्र से यदि हम देखें तो किसी भी वस्तु के लिए पलायन वेग का मान वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा, या किसी भी दोनों फॉर्मूले में से किसी में भी स्मॉल एम नहीं लिखा है, मतलब ये पलायन वेग का जो मान है वो वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं कर रहा, और ना ही यहाँ पर दोनों ही फॉर्मूले में दिशा का उल्लेख है, तो वस्तु को किस दिशा में फेंका जा रहा है उस पर भी निर्भर नहीं कर रहा। यह निर्भर कर रहा है केवल जो आपने ग्रह लिया है या जो पिंड लिया है जिसका गुरुत्वीय क्षेत्र के बारे में हम बात कर रहे हैं उसके द्रव्यमान पर और उसकी त्रिज्या पर। तो इस सूत्र के आधार पर हम किसी भी ग्रह के लिए, किसी भी पिंड के लिए पलायन वेग का मान कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले अपनी ग्रह पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान कैलकुलेट करते हैं। फॉर्मूला हम चाहे तो दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। हम इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करते हैं v equal to root under two R G.
पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है 9.8 मीटर प्रति वर्ग सेकंड। और पृथ्वी की त्रिज्या, ये बच्चों आपको हमेशा याद रहनी चाहिए, 6400 किलोमीटर होती है। और जब हम मीटर में लिखते हैं तो 6.38 point three eight into ten to the power six metre. यहाँ हम राउंड अप करके लिख सकते हैं तो हम लिखेंगे 6.4 point four into ten to the power six metre. और यह मान इस फॉर्मूले में पुट करने पर और इसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा VE बराबर 11.2 point two into ten to the power three metre per second. और यदि किलोमीटर में देखें तो पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान होता है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। यानी किसी वस्तु को यदि पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन करना हो तो उसका वेग 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड होना चाहिए। और इसी सूत्र से ही हम चंद्रमा के लिए भी पलायन वेग का मान ज्ञात कर सकते हैं। बच्चों, चंद्रमा का गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है 1.7 मीटर प्रति वर्ग सेकंड और चंद्रमा की त्रिज्या r बराबर 1.74 point seven four into ten to the power six metre होती है। अब यह मान हमें समीकरण पर रखते हैं और कैलकुलेट करते हैं तो चंद्रमा के लिए एस्केप वेलोसिटी का मान मिलता है 2.43 किलोमीटर प्रति सेकंड। और यदि इस मान को हम पृथ्वी के पलायन वेग के मान से कंपेयर करें तो ये बहुत ही कम है। और बच्चों, इसी पर आधारित कुछ तथ्यात्मक प्रश्न भी आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, जैसे कि चंद्रमा का अपना वायुमंडल क्यों नहीं है, जबकि हम जानते हैं कि पृथ्वी का अपना एक वायुमंडल है। वायुमंडल यानी वायु की परतें, यानी विभिन्न गैसों का एक आवरण है, लेकिन चंद्रमा में ऐसे गैसों का कोई भी आवरण नहीं है। कारण यह है कि हर गैस की अपनी तापीय वेग होती है, मतलब तापमान के कारण गैस के अणुओं में वेग होता है। और यह वेग यदि हम पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी के पलायन वेग से कम होता है, और इसीलिए ये गैस के अणु गति करते तो हैं, इनमें वेग तो होता है, लेकिन पृथ्वी के पलायन वेग से इस वेग का मान कम होने के कारण ये पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार नहीं कर पाते और पृथ्वी की सतह के आसपास ही फैल जाते हैं, और इसीलिए पृथ्वी का अपना एक वायुमंडल होता है। लेकिन वहीं चंद्रमा की बात करें हम तो चंद्रमा के पलायन वेग का मान बहुत ही कम है, जो कि इन गैस के अणुओं के माध्यतापी वेग से भी बहुत कम है। इसलिए ये गैस के, ये वायु के अणु इस चंद्रमा के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार करके अंतरिक्ष में चले जाते हैं और इसके कारण ही चंद्रमा पर कोई भी वायुमंडल नहीं है।
साथ ही हम पृथ्वी की बात करें तो जो हल्की गैस होती है जैसे कि हाइड्रोजन और हीलियम, ये हल्के होने के कारण इसका तापीय वेग बहुत अधिक होता है और इनका तापीय वेग पृथ्वी के पलायन वेग से भी अधिक होता है, उनके लगभग बराबर ही होता है। इसलिए हम देखते हैं कि पृथ्वी के वायुमंडल में हाइड्रोजन और हीलियम गैस नगण्य मात्रा में पाए जाते हैं। हम बड़े ग्रहों की बात करें जिनका द्रव्यमान अधिक है, मतलब उनका ग्रेविटी भी अधिक है, जैसे कि जुपिटर और सैटर्न। जुपिटर का पलायन वेग का मान 60 किलोमीटर प्रति सेकंड है, जो कि गैस के माध्य तापीय वेग की तुलना में कहीं अधिक है और इसीलिए जुपिटर के चारों ओर हाइड्रोजन और हीलियम जैसे गैस भी पाए जाते हैं। जबकि हम छोटे ग्रहों की बात करें जैसे कि बुध और मंगल, तो इनका पलायन वेग का मान भी बहुत कम है और इसीलिए इन छोटे ग्रहों के आसपास भी कोई वायुमंडल नहीं है, क्योंकि वायु के अणु इनके गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाते हैं। इन अणुओं का माध्य तापीय वेग इन ग्रहों के पलायन वेग की तुलना में बहुत अधिक होता है और इसीलिए ये इन ग्रहों के चारों ओर कोई भी आवरण नहीं बना पाते।